ऐसे कुछना बच्चुक, ओन्लाइन क्लास में आपका फिरसे स्वागत है, ओन्लाइन क्लास में आज हम गुणा के बारे में अध्यां करेंगे, तो देखिए, गुणा बदब संख्या को बार-बार जोड़ना, तो रसना आज का हमारा है गुणा के रूप में लिखिए, अब तीन प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, ये तो हो गया, जोड़ का रूप, ठीके, अब इसको गुणा की रूप में लिखना है, तो तीन कितनी बार आया है, चार बार, तो 3, 4 इंटु 3, तो कितनी ऊट जाये गा? 12, तो यहां लिख दिया, हमने इस बार, फिर है, तीन बार 7 अब 3 बार 7, 7 कितनी बार लिखना है? 3 बार, कितनी बार लिखना है? 7 को 3 बार, मतलब 7 को 3 बार जोड़ देते हैं 7 प्लस 7 प्लस 7, ठीक है? कितनी बार लिखा 7 को हमने? 3 बार, अब इसको गुणा के रूप में कैसे लिखेंगे? 3 into 7, तो कितना हो गया? 21, 3 सते 21, ठीक है, इरेके, 3 का पहड़ा अगर हम 7 बार बोलेंगे तो कितना आएगा, 21, ऐसे 4 का पहड़ा 3 बार बोलने भी आएगा, 12 और अगर तीन का पहाड़ा चार बार बोलोगे तो भी बार आएगा साथ का पहाड़ा तीन बार बोलोगे तो भी 21 आएगा ठीक है अब है अगला पांच बार नो अब नो किती बार लिखना है पांच बार ठीक है तो नो प्लस नो प्लस नो प्लस नो प्लस नो तो 5 इंटू 9, कितना हो गया? 45, 5-9, 45, ठीक है? अगर 9 पंजे होता है तो भी 45 होगा और 5-9 है तो भी 45 होगा, ऐसे ही अगला है प्रस्ण हमारा इन्हें मिलान कीजिए, क्या करना है? भाग अग और भाग बग को आपस में मिलान करना है, अब देखे, ये गुणा दिये मैं है अपस में गुणा की संखिया दी गई है, अब इनको दोनों का आपस में गुणा करने पे एनको गुणा कर लेता है ऐसे हम सीधा भी फिर रहा सकते हैं पर आपको आसानी रहेगी, तो इसलिए सबसे पहले हम आगे की संखिया कर लेते हैं, ताकि आपको मिलान केरे में आसानी होगी, अब जैसे ये कितना है, तीन चॉग कितना हो जाएगा, यहाँ पर आएगा, यहाँ लिख दिया 12, अब पांचचं कितना होग 30, फिर 6 तिया, कितना होगा, 18, चया का पाड़ा तीन बार बोलेंगे, तो क्या संख्या आएगी, 18, ठीके, फिर 7 चोग कितना होगा, एक के, 7 चोग 28, ये देखे, फिर है, आटो पंजा, 40, तो यहां लिख दिया हमने, 40, फिर है, पांचो सता, 35, ये हमने लिख दिया, 35, अब ये संख्या है, आराम से मिलान कर सकेंगे, न, फिर, तीन दाय, कितना होगा, 30, 6 दूनी, 12, 7 चोग 28, 9 दूनी, 18, और 7 पंजा कितना ह होगा, 35, और 10 दाय, 40, ठीक है, अब हम, इन गुणा को आपस में, मिलान करना है, अब यहां कितना आया है, तीन को चार से गुणा किया, तो यहां आया, 12, अब इस में से कौन से संख्या को गुणा करने पर 12, दो को 6 से गुणा किया हमने, तो कितना आया, 12, तो ये देखे, संख्या को इस से मिलान कर देंगे, फिर है चैतिया, 18, कितना है, चैतिया, 18, तो देखे, अब इसमें से कौन से संख्या को गुणा करेंगे, तो 18 आएगा, ये देखे, दो को हमने 2 से गुणा किया, तो संख्या क्या आई, 18, तो ये हमने इसको मिलान कर दिया, फिर है साच् चार सते 28 तो ये देखिए ये हमने इसको मिलान कर दिया फिर ये आट पंजा 40 अब इसमें 10 चौके 40 तो इसको आपस में मिलान कर दिया 40 को 40 से अब ये पांचो सता 35 अब इसमें 35 कहा आ रहा है सत पंजा 35 तो ये हो गए हमारे मिलान ठीके फिर अगला प्रस्न है पहाड़े लिखी तो पहाड़े लिखने है 2 का, 9 का, 7 का और 8 का आपको पहाड़े अच्चे से लिखवाए हैं फिर वे एक बार दोरा लेते हैं 2 एकम 2, 2 दोनी 4, 2 ती अच्छे 2 चोके 8, 2 पंजे 10, 2 चंग 12, 2 सते 14 2 टे 16, 2 नम 18, 2 दै 20 फिर नो का, तो 9 एकम 9, 9 दोनी 8 आठारा 9 तीय सताइस, 9 चोके चतिस 9 पंजे 45, 9 चंग 54, 9 सते 63, 9 टे 72, 9 नम 81, 9 दै 90 फिर साथ का पहाड़ा, तो साथिकम साँ, 7 दोनी 14, 7 आएकके 7, 7 चोके चताइस 7 पंजे 35, 7 चंग 42, 7 सते 59, 7 आठारा चंग 56, 7 नम 63, 7 दै 70 फिर आठ का पहाड़ा, तो आठिकम 8, 8 दोनी 16, 8 तीय चोईस 8 चोक 32, 8 पंजा 40, 8 चंग 48, 8 सता 56, 8 आठारा चंग 64, 8 दम 72, आठारा अस तो इस प्रकार से में ये प्रस्तने आल करने हैं